नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। Bihar में नौकरी की चाह रखने वाले युवाओं के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। दरअसल राज्य सरकार ने रिक्त पदों के नियुक्ति को लेकर मंजूरी दे दी है, जिसके बाद Bihar में 10,000 से अधिक पदों की जल्द ही बहाली होने वाली है। बताते हैं आपको सब कुछ विस्तार से। Bihar में जल्द 10,000 से अधिक पदों पर बहाली होगी। ये सभी नियुक्तियां अस्थायी प्रकृति की होगी। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में रिक्त पदों पर नियुक्ति को लेकर विभागीय प्रस्ताव पर सामान्य प्रशासन विभाग ने अपनी मंजूरी दे दी है। सामान्य प्रशासन विभाग के आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि इन सभी पदों पर नियुक्ति के लिए संबंधित आयोगों को भेजा गया जाएगा और नियुक्ति की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। सामान्य प्रशासन विभाग के अनुसार राज्य में पंचायती राज विभाग में पंचायत सचिव के 3,532 पद, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में राजस्व कर्मचारी के 3,500 पद, स्वास्थ्य विभाग में सहायक प्राध्यापक के 1,318 पद एवं 6 अन्य विशेषज्ञ चिकित्सकों के पद, श्रम विभाग में श्रम परिवर्तन पदाधिकारी के। सामान्य प्रशासन विभाग के अनुसार राज्य में पंचायती राज विभाग ने पंचायत सचिव के 3,532 पद, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में राजस्व कर्मचारी के 3,500 पद, स्वास्थ्य विभाग में सहायक प्राध्यापक के 1,318 पद एवं 6 अन्य विशेषज्ञ चिकित्सकों के पद, श्रम विभाग में श्रम परिवर्तन पदाधिकारी के 63 पद, वहीं जल संसाधन विभाग में सहायक अभियंता के 51 पद, कृषि विभाग में सहायक निदेशक कृषि अभियंता के 18 पद एवं सहायक निदेशक पौधा संरक्षण के 8 पद, सहकारिता विभाग में सहायक निदेशक सहयोग समितियों के 7 पद तथा Bihar लोक सेवा आयोग से 69वीं प्रतियोगिता परीक्षा से जुड़े तीन सौ उन्नीस उनतीस पदों पर नियुक्ति की मंजूरी दी जा चुकी है। वहीं करीब 2000 से अधिक पदों पर मंजूरी की प्रक्रिया जारी है। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार Bihar लोक सेवा आयोग से 69वीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा होगी। वहीं चिकित्सकों की नियुक्ति तकनीकी सेवा चयन आयोग एवं अन्य कई पदों पर राज्य कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की जाएगी। नौकरी और रोजगार राज्य सरकार की प्राथमिकता में शामिल है। एक ओर राज्य के युवाओं को स्वरोजगार के लिए प्रेरित किया जा रहा है, तो दूसरी ओर सरकारी विभागों में रिक्त पदों पर अस्थायी नियुक्ति की प्रक्रिया भी शुरू की गई है। विभिन्न विभागों में नियुक्ति की मंजूरी दी जा रही है। जैसा कि राज्य सरकार के इस निर्णय से कई युवाओं को रोजगार मिलेगी, नौकरी की चाह रखने वाले युवाओं को नौकरी मिलेगी। बाकी इस पूरे मामले को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे ek news24।
अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।